हे दोस्तों, आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं Xbox Game Pass for PC के बारे में, इसके features, प्लान और इसमें कौन-कौन से games मिलते हैं और क्या आपको इसको Subscribe करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो without wasting any time let's get started. तो Xbox Game Pass for PC एक सब्सक्रिप्शन सर्विस है, नेटफ्लिक्स की तरह, बस इसमें games मिलते हैं आपको। नेटफ्लिक्स में अगर आप Subscribe करते हैं नेटफ्लिक्स को, तो उसमें जो भी मूवीज़ हैं उन सबको आप देख सकते हैं सब्सक्रिप्शन लेने के बाद। सब्सक्रिप्शन कैंसिल करने के बाद आप उन सब मूवीज़ को नहीं देख पाते। अगर आपको उन मूवीज़ को फिर देखना होता है या कोई नई मूवी जो नेटफ्लिक्स पे आई है उसको देखना होता है, तो आपको अपना सब्सक्रिप्शन फिर से रीस्टार्ट करना पड़ता है। उसी तरह Xbox Game Pass for PC एक सब्सक्रिप्शन सर्विस है जिसको लेने के बाद आप इसमें जो भी games हैं उसको खेल सकते हैं और जब तक आपके पास सब्सक्रिप्शन होगा आप इन सब games को खेल पाएंगे। सब्सक्रिप्शन एंड हो जाता है तो आप इन games को नहीं खेल पाएंगे, लेकिन सब्सक्रिप्शन लेने के बाद इन games को खेलने के लिए आपको कुछ भी price देने की ज़रूरत नहीं है। साथ ही Xbox Game Pass आपको माइक्रोसॉफ्ट स्टोर में मिल जाएगा। आप सिर्फ स्टार्ट बटन पे सर्च कीजिए माइक्रोसॉफ्ट स्टोर और ऐसा कुछ पेज आ जाएगा। जैसे कि आप देख भी सकते हैं यहाँ पे कई games में लिखा भी है इंक्लूडेड विद गेम पास। तो इन सब games को आप बिना खरीदे खेल पाएंगे Xbox Game Pass का सब्सक्रिप्शन लेने के बाद। तो यहाँ पे आपको बस गेम पास में जाने के लिए सिर्फ सर्च करना है Xbox Game Pass और यहाँ पे देख सकते हैं फर्स्ट में ही आ गया है Xbox Game Pass for PC और ये अभी बीटा में है, लेकिन आप इसका यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप और नीचे जाएंगे तो यहाँ पे मेंबरशिप्स में आप देख सकते हैं Xbox Game Pass for PC लिखा गया है। उसको अगर आप क्लिक करेंगे तो आप कुछ इस पेज में पहुँच जाएंगे जहाँ पे आपको Xbox Game Pass for PC की कई डिटेल्स मिल जाएंगी। तो Xbox Game Pass for PC में आपको कई games मिल जाते हैं। इसमें देख सकते हैं यहाँ पे आपको कई games के कवर्स भी दिए गए हैं। इसके अलावा भी आपको कई games मिल जाते हैं और इसमें हंड्रेड प्लस games हैं अभी फ़िलहाल, और साथ ही इसमें नए games ऐड भी होते रहते हैं। लेकिन इसके अलावा अगर आप इन games को ख़रीदते भी हैं, मान लीजिए आप सब्सक्रिप्शन से खेल रहे हैं, आपको कोई गेम अच्छा लगा, आप उसको हमेशा के लिए खरीदना चाहते हैं ताकि आप सब्सक्रिप्शन ना भी हो फिर भी खेल सकें उसको, तो आपको इसमें स्पेशल डिस्काउंट्स भी मिलते हैं अगर आप Xbox Game Pass for PC को Subscribe किए हैं तो। तो यही मेन features हैं Xbox Game Pass for PC के। तो अगर हम इसके price की बात करें तो यहाँ पे देख सकते हैं rupees two forty nine per month लिखा गया है और उसके बाद उसको काट के रुपीज़ फिफ्टी लिखा गया है। तो इसका मतलब यह है कि यहाँ पे फर्स्ट मंथ में आपको रुपीज़ फिफ्टी पड़ेगा, लेकिन उसके बाद इसका जो price है वो रुपीज़ टू फिफ्टी हो जाएगा। और ये जो है टैक्स इंक्लूडेड नहीं है, मतलब इसमें आपको और टैक्स देना पड़ेगा। अगर हम इसको कंपेयर करें EA Play के price के साथ, जो ऐसा ही सब्सक्रिप्शन सर्विस है games के लिए जिसमें आपको EA के games मिलते हैं, तो उसका price है rupees three hundred fifteen per month. और यहाँ पे आपको फर्स्ट मंथ के लिए फिफ्टी पड़ रहा है, उसके बाद इसका price जो है टैक्स लगने के बाद भी ई ए प्ले के price से कम ही रहेगा। और स्टीम वाले ई ए प्ले की बात करें तो उसमें जो है आपको इससे कम games मिलते हैं, इसमें जितने games मिल रहे हैं उससे आपको कम games मिलते हैं स्टीम वाले ई ए प्ले में। और ओरिजिन वाले ई ए प्ले में आपको टेन आवर्स का लिमिट होता है कि आप टेन आवर्स तक ही खेल सकते हैं, लेकिन इसमें ऐसा कोई लिमिट नहीं है। तो price के हिसाब से Xbox Game Pass for PC जो है वो ई ए प्ले के सब्सक्रिप्शन से ज़्यादा बेहतर है। और अगर आप ई ए प्ले के बारे में और जानना चाहते हैं तो उसकी वीडियो आपको आई बटन पे मिल जाएगी। तो अगर हम इसके games की बात करें Xbox Game Pass for PC के games के बारे में, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको कई games मिल जाते हैं। आर्क सर्वाइवल इवॉल्व्ड है, यहाँ पे एज ऑफ एम्पायर्स हैं, यहाँ पे आपको डर्ट रैली भी मिल जाता है। और इसी तरह कई पॉपुलर games हैं, इसमें फॉर्जा होराइजन फोर है, साथ ही अभी माइक्रोसॉफ्ट का फ्लाइट सिमुलेटर भी इसमें आ गया है। तो इस तरह से इस पर आपको कई games मिल जाते हैं। और ये सबको खेलने के लिए आपको फर्स्ट मंथ के लिए बस फिफ्टी रुपीज़ देना है, उसके बाद आप कभी भी कैंसिल कर सकते हैं, फर्स्ट मंथ में ही कैंसिल कर सकते हैं। तो फिफ्टी रुपीज़ में ही आप फर्स्ट मंथ के लिए ये सब games को खेल सकते हैं। साथ ही इसमें games की वैरायटी भी बहुत ज़्यादा है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ एक ही टाइप के games हैं। और अगर आप इस लिस्ट को देखना चाहते हैं तो बस यहाँ पे आपको जो games है उस पर क्लिक करना है Xbox Game Pass सर्च करने के बाद, और यहाँ पे आपको ऑल games जो लिखा है वहाँ पे शो ऑल पे क्लिक कर दे रहे हैं। तो अब बात करते हैं कि क्या ये एक अच्छा सब्सक्रिप्शन सर्विस है, तो इसका आंसर बिल्कुल हाँ है, क्योंकि इसमें games की वैरायटी भी अच्छी है, games के मतलब पॉपुलर games भी हैं, अलग-अलग टाइप के games भी हैं, strategy, action and adventure, RPG, indies, shooters, platformers, sports and racing, simulation, classics, puzzle. और ऐसा नहीं है कि एक दो दो games ही हैं, यहाँ पे आपको बहुत सारे games मिल जाते हैं जिसको आप अगर सेपरेटली बाई करने जाएंगे तो आपको मतलब बहुत ज़्यादा price पड़ जाएगा। तो इससे अच्छा आप इसी से खेल सकते हैं। लेकिन एक बात का ध्यान रखिए कि अगर आपको गेम ओन करना ही पसंद है, आपको गेम बहुत टाइम तक खेलते हैं, आप सालों तक एक ही गेम खेलते रहते हैं, आपको फिर मन किया तो फिर स्टार्ट कर देते हैं उसी गेम को, तो अगर आप सब्सक्रिप्शन एंड कर देते हैं तो ये सब आप नहीं कर पाएंगे। लेकिन यहाँ पे जो कई games हैं सिंगल प्लेयर games हैं, तो अगर आप सिंगल प्लेयर games खेलते हैं, उसका जो स्टोरी है वो एंजॉय करते हैं, तो आप स्टोरी एंजॉय कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको सब्सक्रिप्शन में आप कम price में ही खेल पाएंगे इन सबको। और मोस्ट लोग सिंगल प्लेयर games को एक बार खेलने के बाद बार बार नहीं खेलते उतना, तो अगर आप भी उस टाइप का करते हैं तो ये सब्सक्रिप्शन सर्विस आपके लिए बेनिफिशियल होगी। तो बाकी आप इसके features तो समझ ही चुके हैं, तो अब आप कमेंट्स में ज़रूर बताइए कि आपको ये कैसा लगा, क्या आप इसको Subscribe करेंगे या नहीं करेंगे। तो इस वीडियो में बस इतना ही था। Thanks for watching, keep watching Techno Vaibhav.